नमस्कार, मैं महावास्टो सर्टिफाइड ट्रेनर और आचावियर अमिता गर्वाल। आज का टॉपिक है कैसे सौथ इस्ट को और नॉर्थ को बैलेंस करके एक रिष्टे में जो दरारा री थी उसको सफदा पुर्वक दूर किया दिया। मैं अपने मित्रा सिंजी से बात कर रहा था। बात्चित के दौरान मुझे पैकरों में कुछ आवाजें सुनाएंगी। आवाजें सही नहीं थी। मुझे कुछ महसूस हुआ कि घर में तो कुछ परिश्यानिया चाल रही। मैंने थोड़ी दर के बाद मिस्टर सिंजी से बात की। मिस्टर सिंजी ने मुझे बात्चत के दौरान बताया कि मिस्टर सिंजी दू बहुती लेजी हो गया है। कुछ काम नहीं करते हैं बस हर समय सोफे पे बैठे रहते हैं। कुछ नो कुछ करते रहते हैं और मिस्टर सिंजी घर के काम करते परिशानियां हुगेए। उनका ये व्यक्तित वर रखा उन्होंने मेरे सामने कि मिस्टर सिंग जी के लेजिनेस के कारण रोज उनके बीच में गदर होते हैं यहां तक कि वो सोच रही हैं कि शायद वो डिवोर्स के लिए आगी जा सकती है मेरे लिए बहुत शौकिंग वाली न्यूस थी जो मेरे मित्र औरों की वाइफ पिछले पंदरा साल से बड़े खुश पुरवक रह रहे थे बड़े खुशी का माहूल था अचानक से डिवोर्स की बात सुनकर मैं हिल सा गया था तुरंद मैंने मिसस सींजी से पुछा कि आपने कहीं नौर्थ में कोई लाल गंदे तुन ही रखी हुए हैं और आपके साथ हीस्ट में कोई निले रंग के गंदे रखी हुए हैं उन्होंने बताया कि हाँ अमिट जी आपने तो एक गंद सहीं बताया यह कैसे हैं मैंने उनको बताया कि आप एक काम के लिए हैं तुरंद आप साथ हीस्ट में लाल गंदे रखी हैं और जो लारंग के पौधे लारंग के फौध की जो छोटे छोटे पौधे हैं उनको भी आप साथ हीस्ट में रखी जाए और साथ हीस्ट की निलेवने गंदे को आप नौर्थ में रखी जाए बहतर होगा नौर्थ ही जब का आप एस्ट में रखी जाए यदि आपके पस चाहिए तो उन्होंने तुरंट वो चेंज किये और साथ में मैंने उनके साथ वेस्ट में उनकी एक खुद की पिक्चल लगवादी और इस्ट ऑफ नौर्थ इस्ट में उनकी जो हॉलिडेर जाने वाली बड़े खुशी वाली पिक्चल लगवादी मुझे विश्वास नहीं हुआ हफते भड के भीतर में मिसस सिंजी का मेरे पास पोन आकर उन्हेंने बहुत आभार व्यप्त किया और मुझे बताया कि कमाल हो जिस दिन से आपने करवाया उसके दूसरे दिन से ही सिंजी शांती से बैठेने नहीं लगे और घड के काम में थोड़ा मुझे हेल्प करवाने लगे और जो काम पिछले दो महीने से अटकी हुए थे जो आनी रहे थे उस पैसे में से आधे पैसे कल ही मेरे अकाउंट में चाहा हो गए उन्होंने बया उन्होंने मुर्स पूछा अमिद जी या आप क्या करवा देते हो मैंने वो इमेल नहीं यह महावास्थो का कमाल है बस ऐसे छोटे छोटे उपचारों से घर की बड़ी बड़ी परशानिया दूर हो जाती है